हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सबका GENIUS ACADEMIC CLASSES में। मेरा नाम है संदीप सिंह और मैं आपको यहाँ पर बायोलॉजी पढ़ाऊँगा। आज का हमारा जो टॉपिक है वो हम लोग पढ़ने जा रहे हैं CORI CYCLE। तो CORI CYCLE किस लिए रेगुलेट की जाती है, क्या पर्पज़ होता है, उसके बारे में हम यहाँ पर जानेंगे। और ये लास्ट, अ, वीडियो होगा आपका मूवमेंट एंड लोकोमोशंस का, जिसमें हम लोग ने सारा कुछ पढ़ लिया है और ये CORI CYCLE last topic बचता है। हालांकि ज़्यादा कुछ इसमें एनसीईआरटी में मेंशन नहीं है, लेकिन हम लोग स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन के लिए यहाँ से इसको पढ़ सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। सबसे पहले हम देखते हैं, हेडिंग डालते हैं CORI CYCLE। ठीक है, CORI CYCLE। CORI CYCLE क्यों रेगुलेट की जाती है, तो अगर हमें ये जानना है तो समझ लीजिए कि हमारे बॉडी में जब हम बात करते हैं रिस्पायरेशन की, किसकी बात करते हैं, रिस्पायरेशन। तो रिस्पायरेशन का जो प्रोसेस होता है वो दो टाइप होता है। एनर्जी प्रोडक्शन के लिए जो हम रिस्पायरेशन प्रोसेस चलाते हैं वो दो टाइप के देखने को मिलते हैं। एक होता है हमारा एरोबिक, ठीक है, एक होता है हमारा एरोबिक और एक होते हैं हमारे एनएरोबिक, ठीक है, एनएरोबिक। एरोबिक जो है, जब हम लोग glucose का यूज़ करके पायरुविक एसिड बनाते हैं और then acetyl coenzyme बनाते हैं, इस तरह से हम लोग ये प्रोसेस चलाते हैं, ठीक है। लेकिन एनारोबिक रिएक्शंस में क्या होती है, एनारोबिक रिएक्शंस में हम लोग देखते हैं कि जो प्रोडक्ट बनते हैं वो बेसिकली क्या बनते हैं, lactic acid. प्रोडक्ट हमारे जो रहते हैं वो lactic acid होते हैं। Lactic acid bacteria help करता है lactic acid के फॉर्मेशन में, ठीक है। तो ये मुझे बताइए आप कि क्या एनएरोबिक रिएक्शन में जो ये lactic acid बनता है, क्या ये हमारे बॉडी में जैसा है वैसे ही रह जाता है या फिर इसको हम यूटिलाइज करते हैं? तो इसका आंसर ये है कि हम इसको यूटिलाइज करते हैं। किस फॉर्म में यूटिलाइज करते हैं? CORI CYCLE चला के। CORI CYCLE क्या होती है, चलिए देखते हैं। अगर हम एक स्टेटमेंट लिखते हैं, cyclic movement, cyclic movement of glucose between muscle fiber, muscle fiber, muscle fibers and liver cell, क्योंकि आपको पता है कि हमारे बॉडी में glucose जो कन्वर्ट हो जाता है ग्लाइकोजन में, वो बेसिकली कहाँ स्टोर होता है, हमारे liver सेल या एडिपोसाइट सेल्स में, ठीक है। तो अगर हम साइक्लिक मूवमेंट करते हैं glucose की between muscle fibre and liver cell, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा कि हम cori cycle को रेगुलेट कर सकते हैं, ठीक है। चलिए सेकेंड पॉइंट लिखते हैं, during anaerobic reaction, during anaerobic in absence of oxygen, in anaerobic reaction lactic acid is produced, lactic acid is produced, product हमारा होता है lactic acid. Lactic acid is produced in the muscle fibers, in the muscle fibers. देखिए जब आप exercise करते हैं, ठीक है, तो exercise करते समय क्या होता है, हमारे बॉडी में जो हमारी मसल्स हैं वो ज़्यादा अमाउंट में किसको मांगते हैं, glucose को मांगती हैं, क्योंकि एनर्जी बनानी होती है। तो ऐसे कंडीशन में क्या होता है कि अगर glucose आपके बॉडी से ख़त्म हो रहा है, यानी एनर्जी का प्रोडक्शन कम हो रहा है, lactic acid डिपॉजिट हो जा रहा है एनएरोबिक कंडीशन में, तो वो lactic acid को हम लोग कैसे रिमूव आउट करें या उसका यूज़ करके हम कैसे एनर्जी का प्रोडक्शन करें, वो हम cori cycle में देखते हैं। तो अगर हम ये बोला जाए कि during anaerobic reaction lactic acid जो बन रहा है वो कहाँ पर बनेगा, इन द मसल फाइबर्स में देखने को मिलता है, ठीक है, मसल फाइबर्स में, और ये एक्यूमुलेट हो जाता है, the accumulation, accumulation of lactic acid, lactic acid cause muscle fatigue, muscle fatigue. Fatigue का मतलब होता है थकावट, तो मसल फैटीग कॉज कर सकता है अगर आपके बॉडी में lactic acid का डिपोजिशन होता है। तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, cori cycle चलाते हैं, यानी मेजॉरिटी ऑफ lactic acid को, majority, majority of lactic acid is converted into glycogen, और आपको पता है ग्लाइकोजन जो है स्टोर्ड फॉर्म ऑफ एनर्जी है हमारे बॉडी के लिए, ठीक है। तो lactic acid को हम किसमें कन्वर्ट कर लेते हैं, मेजॉरिटी ऑफ को, अ, ग्लाइकोजन में, लगभग माना जाता है कि 80% हम कन्वर्ट कर लेते हैं, ठीक है। और रिमेनिंग जो lactic acid बनता है, lactic acid जो बचा हुआ है उसको हम लोग कन्वर्ट कर लेते हैं वाटर में एंड सी ओ टू में कन्वर्ट कर लेते हैं। ये कितना परसेंट कन्वर्ट करते हैं, 20%। तो 20% हम इस तरह से कन्वर्ट कर लेते हैं। ये हमारा cori cycle है जिससे हम लोग एनर्जी का प्रोडक्शन कर रहे हैं। चलिए एक डायग्राम की हेल्प से इसको थोड़ा सा देखते हैं। सपोज that आपके यहाँ पर एक मसल सेल्स मैं बनाता हूँ पहले, ये कुछ इस तरह से आपकी ये मसल सेल है, ये आपका glucose हो गया, glucose कन्वर्ट हो जाएगा ग्लाइकोजन में, और ग्लाइकोजन जो कि स्टोर्ड फॉर्म होता है, ठीक है। तो glucose को कन्वर्ट कर लिया ग्लाइकोजन में जब हम लोग स्टोर करा रहे हैं, और फर्दर इसी ग्लाइकोजन को ब्रेक करके फिर बना लेते हैं हम लोग glucose, ठीक है। Glucose को कन्वर्ट किया जाता है पायरुविक एसिड में, और पायरुविक एसिड से बनाते हैं lactic acid, ठीक है। ये प्रोसेस जो होता है इसे हम लोग कहते हैं एनारोबिक रिएक्शन, एनएरोबिक रिस्पायरेशन, ठीक है, एनारोबिक रिस्पायरेशन। नाउ अब क्या होगा, चलिए यहाँ पर मान लेते हैं एक लीवर बना लेते हैं कुछ इस तरह से, थोड़ा रफली डायग्राम है को इस तरह से मान लेते हैं, ठीक है। चलिए अब हम देखते हैं कि ये lactic acid जो यहाँ बना था वो एंटर करता है हमारे ब्लड में, और lactic acid ये liver तक जाता है। Lactic acid फर्दर ये मूव करता है और हमारे liver में एंटर करता है, जहाँ इसको ब्रेक कर लिया जाता है। इस lactic acid को दो पार्ट्स में ब्रेक किया जाता है, जैसा कि हम लोग ने अभी स्टेटमेंट पढ़ा था, CO2 and water में, और साथ में इसको ब्रेक किया जाता है पायरुविक एसिड में। Lactic acid को फिर कन्वर्ट किया जाता है हम लोग पायरुविक एसिड, और पायरुविक एसिड से बनाते हैं हम लोग glucose, और glucose और glucose को कन्वर्ट कर लेते हैं हम लोग ग्लाइकोजन में, ग्लाइकोजन में, और ये स्टोर्ड फॉर्म होता है। और जब हम बोले थे रिएक्शन, तो दोनों रिएक्शन जो है ये 20% यहाँ पर जो हो रहा है, ये 20% रिएक्शन चल रही है, और ये रिएक्शन कैसी है, 80%। नाउ ग्लाइकोजन को कन्वर्ट किया जाएगा glucose में, और ये प्रोसेस कैसा होगा, हाइड्रोलिसिस, और इस तरह से glucose हमारा एंटर करेगा bloodstream में, और ये फिर जाएगा हमारे मसल्स में, और then इसको फिर से कन्वर्ट किया जाएगा ग्लाइकोजन में, जो कि स्टोर्ड फॉर्म होता है। तो कुछ इस तरह से ये cori cycle हमारी रेगुलेट होती है। ये हमारी ब्लड वेसल्स हैं, ठीक है, ये हमारी मसल है और ये हमारा लीवर है। तो इस तरह से हमारी, अ, जो है कोरी साइकिल रेगुलेट, रेगुलेट होती है, यानी प्रोलॉन्ग्ड, अ, समय के लिए, लंबे समय तक लैक्टिक एसिड हमारे बॉडी में डिपॉजिट ना रहे, इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, कोरी साइकिल को रेगुलेट करते हैं, cori cycle. I hope ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। छोटा सा कॉन्सेप्ट है, ज़्यादा टफ नहीं है, बस हमें इतना ही जानना है कि हमारे बॉडी में जो लैक्टिक एसिड है उसको हम लोग किस तरह से यूटिलाइज करते हैं एनर्जी प्रोडक्शन के लिए। ठीक है, तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बने रहिए हमारे, अ, लेक्चर सीरीज़ में, और आप लोग सारे के सारे सीरीज़ देखिएगा जिससे आपको सारा का सारा डाउट इससे क्लियर हो जाएगा। Thank you.